Students welcome है आपका मेरे YouTube channel biology by Anchal sir पे। प्लीज़ इसे आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। मैं आ गया हूं आपके लिए एक नया टॉपिक लेके, जिससे एग्जामिनेशन में बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस आते हैं। अगर ये आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको क्लास नाइन से लेके UPSC लेवल तक के जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं, class ninth, class tenth, class eleventh, class twelve, NEET के एग्जामिनेशंस, SSC के एग्जामिनेशन, UPSC के एग्जामिनेशन, इसमें से इस टॉपिक से आपका कोई क्वेश्चन बचेगा नहीं। ये डिटेल में प्रॉपर है। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का new topic. New topic start करने से पहले आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। आज का टॉपिक है white blood cells. White blood cells हमारी इम्यून सेल्स होती हैं, इन्हें हम ल्यूकोसाइट भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इन्हें ल्यूकोसाइट्स? क्योंकि ये जो है, ये ल्यूको का मतलब होता है वाइट और साइट का मतलब है सेल्स, तो वाइट कलर की सेल्स यहाँ होती हैं, इसलिए क्या कहते हैं इन्हें ल्यूकोसाइट्स कहते हैं। इनका जो परसेंटेज है ब्लड के अंदर काफ़ी लो होता है in compare to the RBC की अगर बात कर लें, अगर हम थ्रोम्बोसाइट्स की बात कर लें, उनके कंपेयर में इनका परसेंटेज क्या है, काफ़ी कम है। ये एग्जाम में आता है कि कितना परसेंटेज दिख रहा है यहाँ पे आपको, तो 6000 से 8000 एम एम क्यूब दिखाई दे रहा है यहाँ पे, क्या ब्लड के अंदर यहाँ प्रेजेंट होगा। यहाँ पे ये फिगर आपको लर्न करना है, रट लेना है, इसे याद रखना है। तो हम स्टार्ट करते हैं एक एक पॉइंट डब्ल्यूबीसी का। सारी की सारी ब्लड सेल्स, वो हमारी आरबीसी हो, वो हमारी डिफरेंट टाइप की डब्ल्यूबीसीज हों, वो हमारी प्लेटलेट्स हों, इन सारे सेल का फॉर्मेशन कहाँ पे होगा? रेड बोन मैरो के अंदर होता है। इस रेड बोन मैरो जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, क्लियर है, ये रेड बोन मैरो जो है इसके अंदर स्टेम सेल्स प्रेजेंट होती हैं। यहाँ पे क्या है, स्टेम सेल प्रेजेंट होती हैं और इन्हीं स्टेम सेल से ये सारी की सारी ब्लड सेल्स, वो कोई भी ब्लड सेल्स हो, कभी भी क्वेश्चन आता है कि किसी भी ब्लड सेल का फॉर्मेशन, वो डब्ल्यूबीसी हो, वो आरबीसी हो या वो प्लेटलेट्स हो, उसका फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, तो आंसर क्या देंगे इसका, रेड बोन मैरो ही इसका आंसर होगा। क्लियर है? हम आगे बढ़ते हैं, हम देखेंगे यहाँ पे कि कैसे हमारी ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है। सबसे पहले आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे क्या, हीमोपोएटिक स्टेम सेल। हीमोपोएटिक जो ब्लड को फॉर्म करती है स्टेम सेल, उसे उसे कहते हैं। अब इसका टू डिफरेंट फॉर्म, फॉर्म होता है यहाँ पे जो बोन मैरो उसके अंदर। एक को बोलते हैं क्या, माइलॉइड स्टेम सेल। माइलॉइड का मतलब होता है कि बोन मैरो से रिलेटेड। माइलॉइड का मतलब क्या, मायो बोन मैरो, लॉइड माने क्या, उससे रिलेटेड। और दूसरा क्या है, लिम्फॉइड स्टेम सेल। तो दो सेल्स यहाँ फॉर्म हो रही हैं, दोनों का अलग अलग origin दिखाई दी यहाँ पे। एक है माइलॉइड स्टेम सेल कह रहे हैं, एक लिम्फॉइड सेल्स कह रहे हैं। दोनों किस सेल से फॉर्म हुई, तो हीमोपोएटिक स्टेम सेल से ये फॉर्म होती हैं। जो माइलॉइड स्टेम सेल्स है ये फोर डिफरेंट टाइप की सेल्स में कन्वर्ट हो गई, वन टू थ्री फोर।
एक को बोल रहे हैं क्या, मेगा कैरियोब्लास्ट। ब्लास्ट जिस सेल के अंदर आएगा उसका मतलब ये हो जाएगा कि वो कुछ ना कुछ फॉर्म करने वाली होगी। देखिए सब में आपको ब्लास्ट दिखाई देगा यहाँ पे, प्रो एरिथ्रोब्लास्ट, माइलोब्लास्ट एंड मोनोब्लास्ट। तो जिस सेल के लास्ट में लगा है ब्लास्ट का मतलब ही क्या हो गया यहाँ पे कि something which form the new thing. Now mega karyoblast ये बनाती है मेगा कैरियोसाइट। मेगा कैरियोसाइट क्यों बोला गया यहाँ पे? क्योंकि इसके अंदर जो न्यूक्लियस है काफी बड़ा है। ये क्या करती है, फॉर्म करती है क्या, प्लेटलेट्स को फॉर्म करती है। यहाँ प्लेटलेट्स फॉर्म हो रहा है, अगर आप देखेंगे थोड़ा सा इसको जूम करके देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा यहाँ पे ये जो प्रोसेस बन के आ रहे हैं, इन्हीं प्रोसेस से ये रिलीज हो रहे हैं क्या, थ्रोम्बोसाइट्स, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ब्लड प्लेटलेट्स कहते हैं। ये हमारे ब्लड क्लॉटिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो मेगा कैरियोसाइट से अगर क्वेश्चन आता है कि ब्लड प्लेटलेट्स का फॉर्मेशन किससे होता है, तो आप बोलेंगे क्या कि मेगा कैरियोसाइट से होता है। मेगा कैरियोसाइट्स क्यों नाम दिया गया? क्योंकि इसका न्यूक्लियस क्या है, काफी लार्ज दिखाई दे रहा है। तो ये पहली सेल हो गई। हम दूसरी सेल की बात करेंगे, प्रो एरिथ्रोब्लास्ट। इससे फॉर्म हो गया एक रेटिकुलोसाइट सेल्स फॉर्म होती है, और ये रेटिकुलोसाइट सेल्स के अंदर हर चीज प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ऑल सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट हैं, और इससे बनती है क्या हमारी आरबीसी से कहते हैं हम एरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। आरबीसी जब मैच्योर होती है तो इसके अंदर कोई भी सेल ऑर्गेनेल प्रेजेंट नहीं होता, इसके अंदर फॉर्म होता है इससे या सिर्फ हीमोग्लोबिन फॉर्म होता है। और एक आरबीसी के अंदर two hundred, 270 मिलियंस हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो सकते हैं, 270 मिलियंस हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल रह सकते हैं। और हर एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल जो होता है उसके अंदर 2 alpha and 2 beta chain present होते हैं, और 2 अल्फा चेन के अंदर 2 हिम प्रेजेंट होता है, आयरन कंटेंट प्रेजेंट होता है, और इसके अंदर भी 2 हिम यानी कि आयरन प्रेजेंट होता है। और हर एक हीमोग्लोबिन अपने साथ 4 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को कैरी कर सकता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 4। और हीमोग्लोबिन को हम क्या कहते हैं, क्वाटर्नरी प्रोटीन कहते हैं, क्वाटर्नरी प्रोटीन कहते हैं। या ध्यान देने वाली बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब जो माइलोब्लास्ट है ये फॉर्म कर रही है 3 डिफरेंट टाइप के सेल्स को। एक को कह रहे हैं हम क्या, बेसोफिल। ये बेसिक डाई को लविंग करने वाली होती है, इसलिए कहते हैं इसको हम लोग क्या, बेसोफिल कहते हैं। ये न्यूट्रल डाई को लविंग करने वाली होती है, इसे क्या कह रहे हैं हम, न्यूट्रोफिल कहते हैं। ये इओसिनोफिल, इओसिन को लविंग, इओसिन एक डाई है उसको लविंग करने वाली है, तो क्या बोल दिया हमने, क्या इसको इओसिनोफिल बोल दिया। ये थ्री क्या हो गई हमारी, क्या हो गई, मेन डब्ल्यूबीसी दिखाई दे रही है यहाँ पे। एक और डब्ल्यूबीसी दिखाई दी आपको यहाँ पे। अब ये मोनोब्लास्ट है, ये काफी बड़ी सेल दिखाई दे रही है, और इसे कह रहे हैं क्या हम, मोनोसाइट। एक सिंगल काफी बड़ी सेल, इसे हम क्या कह रहे हैं, मोनोसाइट्स कहते हैं। मोनोब्लास्ट एक सेल और फॉर्म हो सकती है, जिसे हम क्या कहते हैं, डेंड्राइट्रिक सेल भी कहते हैं।
आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे, जो लिम्फो, लिम्फोब्लास्ट था वो जो सेल फॉर्म कर रहा था उसको हम अगर यहाँ देखते हैं तो लिम्फोब्लास्ट से क्या होगी, दो सेल फॉर्म हुई, एक स्मॉल लिम्फोसाइट्स फॉर्म हो रही हैं, जिसे हम कह रहे हैं क्या ये फॉर्म तो होती हैं कहाँ पे, रेड बोन मैरो के अंदर फॉर्म होती हैं, लेकिन ये माइग्रेट कर जाती हैं लिम्फाइड आर्गन्स के अंदर, थाइमस ग्लैंड के अंदर, वहाँ पे ये मैच्योर होने का काम करती है, जिन्हें हम क्या बोल रहे हैं, थाइमस लिम्फोसाइट्स और बी फॉर ब्रूसा लिम्फोसाइट्स या बोन मैरो लिम्फोसाइट्स कहते हैं। अगर बात करें इसमें कि जो दूसरी सेल्स हैं, ये दो सेल फॉर्म हुई, हमने एक के बारे में डिस्कस किया यहाँ पे, ये दूसरे के बारे में बात करें तो ये सेल अगर कंपेयर किया जाए तो ये सेल क्या है, काफ़ी लार्ज है और इसके अंदर ग्रीन भी दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, क्या बोले इसको, नेचुरल किलर सेल बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं इसको हम एन के सेल कहते हैं। अगर क्वेश्चन आता है लिम्फोसाइट्स के कुल कितने फॉर्म होते हैं तो आंसर क्या होगा, यहाँ पे थ्री फॉर्म्स होते हैं। एक को क्या बोल रहे हैं हम, एन के सेल बोल रहे हैं, दूसरे को क्या बोल रहे हैं, टी लिम्फोसाइट बोल रहे हैं, थर्ड को क्या बोल रहे हैं, बी लिम्फोसाइट बोल रहे हैं। इसके पास लार्ज ग्रेनुलर लिम्फोसाइट्स है, ये काफ़ी बड़ी दिखाई दे रही है और ग्रेन्स प्रेजेंट है इसके अंदर, तो क्या बोल दिया गया इसको हम लोग लार्ज ग्रेनुलर लिम्फोसाइट भी बोलते हैं। अगर क्वेश्चन आता है कि लार्ज ग्रेनुलर लिम्फोसाइट कौन सी होती है तो आंसर क्या होगा, एन के सेल होगा, टी लिम्फोसाइट नहीं होगा, बी लिम्फोसाइट यहाँ पे नहीं होगा। इसी के साथ ये हमने देखा यहाँ पे कि डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। इस चार्ट को आपको एक बार रिवीजन करने की जरूरत पड़ेगी, इसे आप देखेंगे कि कैसे डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल्स हमारे बॉडी के अंदर फॉर्म होती हैं। हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। आगे बढ़ने से पहले आपको ये चीज़ें याद रहनी चाहिए यहाँ पे कि मोनोसाइट जो है ये लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी होती है, लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी यहाँ पे दिखाई दे रही है यहाँ पे, क्लियर। यहाँ पे जो बेसोफिल होती है इसका जो नंबर होता है ये सबसे कम होता है, बहुत कम नंबर इसका होता है यहाँ पे। तो अगर आप याद रखें यहाँ पे इसको लर्न करने का जो प्रोसेस है उसको मैं सिखा दूं आपको कैसे लर्न करना है यहाँ पे, इसको आप देखें यहाँ पे बी का मतलब याद रखेंगे आप यहाँ पे क्या कि बहुत कम, बहुत कम है ये। एन का मतलब आप याद रखेंगे यहाँ पे नंबर वन, इसका नंबर बहुत ज़्यादा होता है, सिक्सटी से लेके सिक्सटी फाइव परसेंट तक होता है यहाँ पे। स्नोफिल की बात करेंगे यहाँ पे ये एक दो परसेंट के अप्रॉक्स होगी, मान लेंगे यहाँ पे क्या है टू से लेके थ्री परसेंट तक होती है यहाँ पे। हम मोनोसाइट्स की बात कर लें तो ये एम का मतलब क्या है यहाँ पे, क्या मेगा या मैक्रो, ये सबसे लार्जेस्ट दिखाई दे रही है यहाँ पे। और अगर हम बात कर लें इस लिम्फोसाइट्स की बात कर लें तो यहाँ पे एल का मतलब होगा यहाँ पे क्या, लाइफ, सबसे अधिक लाइफ वाली सेल कौन सी होती है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा लिम्फोसाइट। एल का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, लाइफ, लॉन्गेस्ट लाइफ।
तो इस तरीके से आप इसको आसानी तरीके से यहाँ पे लर्न कर सकते हैं। यहाँ पे मूव करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट की तरफ, एक ही करके देखेंगे हम लोग यहाँ पे क्या रोल होता है डब्ल्यूबीसी का। तो डब्ल्यूबीसी हमारे बॉडी की क्या है, इम्यून सेल्स हैं, इम्यून सिस्टम की सेल्स हैं ये, और ये इन्वॉल्व होती है हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करने में। ये हमारी बॉडी की सोल्जर्स कहलाती हैं। किसके अगेंस्ट? तो कोई भी अगर इन्फेक्शियस डिजीज हो रही है तो उसके अगेंस्ट, या हमारे बॉडी के अंदर कोई भी बाहर से पैथोजन इंटर कर रहा है, वो वायरस है, वो बैक्टीरिया है, वो हेलमिन्थीज वर्म है, वो कोई भी है, वो उस पर क्या करती हैं, अटैक करने का काम करती हैं। तो डब्ल्यूबीसी का मतलब यहाँ पे क्या, White Blood Cells हो गई यहाँ पे, जो हमारे पास फाइव टाइप्स की दिखाई दी आपको यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ये क्या हो गया यहाँ पे देखा आपने कि इन्फेक्शियस डिजीज को फाइट करने का काम करती हैं, साथ में जो फॉरेन इन्वेडर्स होते हैं वो इंटर करते हैं, जिन्हें पैथोजन कहते हैं, उनको किल करने का ये रोल प्ले करती हैं। इसी के साथ हम मूव कर रहे हैं नेक्स्ट पेज पे। देखते हैं यहाँ पे हम कि अभी मैंने बताया आपको यहाँ पे कि जितनी भी डब्ल्यू बी सीज हैं वो कहाँ फॉर्म हो रही हैं। अभी हमने पूरे बॉडी की सेल्स के बारे में देखा था, जो ब्लड सेल्स थी, तो ये मल्टीपोटेंट सेल्स है। मल्टीपोटेंट का मतलब कि जिस, जिनके अंदर पावर होता है डिफरेंट टाइप की सेल्स फॉर्मेशन का, they are called the multipotent cell कहलाती हैं। ये रेड बोन मैरो में फॉर्म होती हैं, जिसे हम कहते हैं क्या, हीमोपोएटिक स्टेम सेल कहते हैं। ये वर्ड आप याद रखेंगे, हीमोपोएटिक स्टेम सेल्स, जो ब्लड सेल को फॉर्म कर रही है cell is called the haemopoietic stem cells. कहां कहां पाई जा रही है हमारी ल्यूकोसाइट्स डब्ल्यूबीसीज? तो फाउंड है कहां पे, इंक्लूडिंग हमारे थ्रू आउट द बॉडी है ये। ये ब्लड में भी प्रेजेंट है, ये लिम्फेटिक सिस्टम में प्रेजेंट है, और हमारे टिश्यूज़ के अंदर भी क्या है, ये प्रेजेंट हैं। उनको हम स्पेशल नाम देते हैं, टिश्यू के अकॉर्डिंग उनको हम नाम देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ कहाँ कहाँ पाई गई, यहाँ पे बॉडी में पाई गई, ब्लड में पाई गई, यहाँ पे लिम्फेटिक सिस्टम में पाई गई। बॉडी का मतलब यहाँ पे क्या कि blood and lymphatic system plus क्या हो गया यहाँ पे टिश्यू की बात करेंगे हम यहाँ पे। मूव करते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। अगर कहा जाए कि आरबीसी के अंदर, तो आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, इसलिए हम क्या कहते हैं इसको, ए न्यूक्लियर आरबीसी होती हैं और प्लेटलेट्स होती हैं। तो प्लेटलेट्स और जो ब्लड प्लेटलेट्स हैं, जो आरबीसी हैं, उनके अंदर न्यूक्लियस जो होता है वो एब्सेंट होता है, इसलिए क्या कहते हैं इसको, ए न्यूक्लिएटेड कहते हैं। लेकिन जो डब्ल्यूबीसीज हैं, हर एक डब्ल्यूबीसी के अंदर हमने देखा यहाँ पे कि डिफरेंट टाइप की सेल्स फॉर्म हुई कहाँ पे, रेड बोन मैरो के अंदर। लेकिन ये दो सेल्स हो गई तो इनके अंदर न्यूक्लियस क्या होता है, एब्सेंट होता है। ये आप ध्यान देंगे यहाँ पे, यहाँ पे एब्सेंट है। <clears throat> लेकिन इन सब के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस क्या होता है, प्रेजेंट होता है। और न्यूक्लियस वन से ज़्यादा भी हो सकता है, उसके अंदर लोब्स पाए जाते हैं।
मूव करते हैं नेक्स्ट तरफ। यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारे बॉडी के अंदर जो डब्ल्यूबीसी का परसेंटेज है, बाकी अगर कंपेयर किया जाए यहाँ पे, तो टोटल ब्लड के वॉल्यूम में क्या है, ये काफ़ी कम दिखाई दे रहा है, बहुत कम है। कितना है ये, अप्रॉक्स क्या है, वन परसेंट ओनली है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो ब्लड सेल्स हमारे बॉडी में होती हैं वो कितना बनाती हैं, तो बनाती हैं क्या, वन परसेंट क्या कर रही हैं, ये बनाने का काम कर रही हैं टोटल ब्लड वॉल्यूम को। इसे आप क्या करेंगे, लर्न करेंगे, कई एग्जाम में आया हुआ है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के साथ हम मूव करेंगे कहाँ पे, नेक्स्ट पेज पे। अगर देखा जाए तो अगर हमारे बॉडी के अंदर ल्यूकोसाइट्स का परसेंटेज अगर इंक्रीज कर रहा है, इंक्रीज को हमेशा हम अप एरो करके डिनोट करते हैं, इंक्रीज कर रहा है यहाँ पे, तो इसे हम बोलेंगे क्या, it's called the leukocytosis. Leukocytosis का मतलब क्या कि हमारे ब्लड के अंदर डब्ल्यूबीसी का परसेंटेज इंक्रीज कर गया है। हो सकता है किसी प्रॉब्लम से हो, हो सकता है हमारे बॉडी के अंदर ढेर सारे पैथोजेंस इंटर कर गए हों, इसलिए इनका परसेंटेज कभी-कभी इंक्रीज कर जाता है, या तो ब्लड कैंसर में इंक्रीज कर जाता है। बात करेंगे हम अगर जस्ट अपोजिट, यहाँ इंक्रीज कर रहा था, यहाँ बात करेंगे यहाँ डिक्रीज कर रहा है, ये बिलो लेवल हो रहा है, जितना भी नॉर्मल लिमिट है उससे क्या हो रहा है, लोअर जा रहा है यहाँ पे, तो उसको हम बोलते हैं क्या, ल्यूकोपीनिया। ये टर्म आप याद रखेंगे क्या, ल्यूकोपीनिया। अगर ल्यूकोपीनिया हो रहा है मतलब कि हमारे बॉडी के अंदर डब्ल्यूबीसी का जो परसेंटेज है वो कम हो रहा है, तो हमारे बॉडी के अगर सोल्जर्स कम होंगे तो सिंपल सी बात है हमारा इम्यून सिस्टम क्या होगा, काफ़ी वीक हो जाएगा। कोई भी अगर बाहर से इन्वेडर्स आते हैं, फॉरेन पैथोजेंस आते हैं, तो वो हमारे बॉडी के सेल्स को डैमेज कर सकते हैं, हमारे बॉडी में इन्फेक्शंस क्या कॉज कर सकते हैं। तो leukopenia is a very harmful condition. वैसे तो दोनों कंडीशन क्या वेरी हार्मफुल है, लेकिन यहाँ पे हमारा इम्यून सिस्टम प्रॉपर क्या करेगा, रिस्पॉन्स नहीं करेगा। इसी के साथ हम मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पे। देखेंगे यहाँ पे हमारी डब्ल्यूबीसीज जो होती हैं वो टू कैटेगरी में डिवाइड की गई हैं। एक को बोल रहे हैं क्या, ए ग्रैन्युलर साइट्स बोलते हैं, दूसरा क्या कह रहे हैं, ग्रैनुलर, ग्रैनुलर साइट्स बोलते हैं। ए ग्रेनुलोसाइट्स और ग्रेनुलोसाइट्स की बात करते हैं यहाँ पे। ऐसी सेल्स जिनके सेल्स के अंदर, जिनके साइटोप्लाज्म के अंदर ग्रैन्यूल्स एब्सेंट होते हैं, ग्रैन्यूल्स क्या है, एब्सेंट हैं, ये ग्रैन्यूल्स बने होते हैं, जैसे यहाँ दिखाई दे रहा है आपको ग्रैन्यूल्स यहाँ पे, इनके अंदर प्रोटीन है, इनके अंदर एंजाइम्स फिलअप है यहाँ पे। तो ये जो ग्रैन्यूल्स हैं ये इनके अंदर एब्सेंट हैं। किसके अंदर एब्सेंट हैं, तो लिम्फोसाइट के अंदर एब्सेंट हैं और मोनोसाइट के अंदर एब्सेंट है। ये आप याद रखेंगे, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट के अंदर ये दोनों क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। इसे आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। यहाँ पे मूव करेंगे ऐसी सेल्स जिनके अंदर ग्रेनुल्स, ग्रेनुल्स प्रेजेंट हैं, तो ये हो गई क्या, बेसोफिल, दूसरी हो गई यहाँ पे क्या, न्यूट्रोफिल, एंड थर्ड हो गई क्या, इओसिनोफिल्स। मैंने बताया था आपको यहाँ पे कि ये बेसिक डाई को लविंग करता है, ये न्यूट्रल डाई को लविंग करता है और ये इओसिन डाई को लविंग करता है। इस बेसिस पे इसका नेम यहाँ पे नॉमेनक्लेचर किया गया, नेम किया गया यहाँ पे।
मूव करते हैं हम यहाँ पे, और ये लिम्फ में पाई जाती है, इसलिए क्या हो गया यहाँ पे लिम्फोसाइट्स बोल रहे हैं इसको हम। तो ये तीन, अ, आपको दिखाई दिया यहाँ पे टोटल फाइव टाइप्स की दो कैटेगरी हो गई यहाँ पे, ए ग्रेनुलोसाइट्स और दूसरा क्या ग्रेनुलोसाइट्स। इससे क्वेश्चंस आते हैं कि कौन सी सेल्स ग्रेनुलोसाइट्स को बिलोंग करती है, कौन सी सेल्स ग्रेनुलोसाइट्स को नहीं बिलोंग करती है। तो इसे आप प्रॉपर तरीके से लर्न करेंगे तभी आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस क्या होंगे सॉल्व कर पाएंगे आप। मूव करते हैं इसी के साथ हम नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे आपको डिटेल भी दिखाई दे रहा है कि ये मोनोसाइट्स हो गई, ये आपको लिम्फोसाइट्स हो गई, इनकी कैटेगरी हम डिवाइड कर देते हैं यहाँ पे। ये क्या हो गई, दोनों क्या हो गई, इनके अंदर ग्रेन्स एब्सेंट हैं, लेकिन इन तीनों के अंदर ईस्नोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल, इनके अंदर आपको ग्रेन्स दिखाई दे रहे हैं। साथ में आपको इसके अंदर न्यूक्लियस का लोब दिखाई दे रहा है, इसमें भी न्यूक्लियस का लोब दिखाई दे रहा है और यहाँ भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या है, ये बाई लोब्ड हो गया, यहाँ पे मल्टी लोब्ड हो गया यहाँ पे, और यहाँ दिखाई दे रहा है, इसमें भी आपको लोब यहाँ दिखाई दे रहा है। ये क्या है, अब लिम्फोसाइट जो है यहाँ पे दो टाइप की हो गई। एक लार्ज की बात कर लें हम यहाँ पे, जिसे हम क्या बोल रहे थे, एनके सेल बोल रहे थे, और यहाँ बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे दो क्या हो गई, स्मॉल साइज की हो गई यहाँ पे। तो ये हो गई यहाँ पे टी सेल, ये हो गई यहाँ पे बी सेल। इनको आप ध्यान करेंगे, ध्यान रखेंगे। तो लिम्फोसाइट क्या हो गई यहाँ पे, थ्री टाइप्स की हो गई, NK cell, T cell and the B cell. Move करेंगे हम नेक्स्ट पेज पे। जो मोनोसाइट्स हैं और जो न्यूट्रोफिल, ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कई एग्जामिनेशन में आया है, आ भी सकता है आगे, इंपॉर्टेंट है। मोनोसाइट्स हैं और जो न्यूट्रोफिल्स हैं, ये दोनों क्या हैं, फैगोसाइटिक इन नेचर होती हैं। फैगो का मतलब होता है ईट, ईट का मतलब यहां पे क्या है, खाना। और ये ऐसी सेल्स हैं जो खाने का काम करती हैं। किसको खाने का काम करती हैं, तो ये बैक्टीरिया को खा सकती हैं, ये हमारी जो डेड सेल्स होती हैं उनको खा सकती हैं, उनके पार्टिकल को खा सकती हैं, वायरस को इनगल्फ कर सकती हैं। तो ये जो फैगोसाइटिक का मतलब क्या, टू इनगल्फ, इनगल्फ करने वाली सेल्स, इसे हम क्या बोल रहे हैं, फैगोसाइटिक सेल कहते हैं। तो ये मोनोसाइट हो गई और ये न्यूट्रोफिल हो गई। यही दो सेल ऐसी हैं अगर कहा जाए तो जो हमारे ब्लड कैपिलरी होती हैं उनसे निकल के बाहर जा सकती हैं by the process is called the diapedesis. उनके थ्रू क्या होती हैं, निकल के बाहर जा सकती हैं, इज कॉल्ड द डायापिडेसिस, इस प्रोसेस को कहते हैं डायापिडेसिस। क्योंकि इन दोनों के अंदर अमीबा की तरह मूवमेंट हो सकता है, ये अपने शेप को चेंज कर सकती हैं, इसलिए कहते हैं क्या, ऐसी सेल जो हमारे बॉडी में चेंज कर लें वो है मोनोसाइट्स एंड द न्यूट्रोफिल्स, अपने शेप को चेंज कर सकती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी था। अगर लिम्फोसाइट की बात मैंने किया कि मैंने बताया आपको कि लिम्फोसाइट जो होती हैं वो थ्री टाइप्स की होती हैं, टी सेल्स हैं, बी सेल्स हैं and the natural killer cells हैं। इनके टाइप को हम फर्दर क्लासीफाई करेंगे, आगे देखते हैं इनके डिटेल फॉर्म को।
न्यूट्रोफिल्स की बात कर लें तो न्यूट्रोफिल्स का जो दूसरा नेम है, ये न्यूट्रोसाइट्स भी कहते हैं हम या हेट्रोफिल्स भी कहते हैं। अगर ये नेम नहीं दिया तो ये नेम देगा एग्जाम में, अगर ये नहीं दिया तो ये देगा एग्जाम में। तो आपको ये तीनों नेम लर्न होने चाहिए प्रॉपर वे में। अगर इनकी साइज़ की बात करें तो इनकी जो साइज़ है वो क्या है, 10 से 12 म्यू माइक्रॉन है और ये ब्लड के अंदर एबंडेंट फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं। कितनी दिखाई दे रही है यहाँ पे, 60 से 65% प्रेजेंट होती हैं। इसमें इंटरेस्टिंग फैक्टर की अगर हम बात करें तो ये बॉडी के अंदर की ये मोस्ट एबंडेंट ग्रेनुलोसाइट्स हैं। ये मोस्ट ग्रेनुलोसाइट्स की अगर बात करता है तो यहाँ क्या क्या आएगा, यहाँ पे क्या कि मोस्ट एबंडेंट ग्रेनुलोसाइट्स के कौन सा हो जाएगा यहाँ पे क्या, 60 से 65% ये क्या कर रही हैं, डब्ल्यूबीसी का पार्ट हमारे बॉडी के अंदर मेंटेन कर रही हैं। ये जो हैं, ये जो सेल्स हैं, इनके बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्टर देखिए यहाँ पे, ये है एक बैक, एक एंथ्रेक्स का बैक्टीरिया जो एंथ्रेक्स कॉज करता है। और न्यूट्रोफिल्स देखिए कैसे इसको इनगल्फ करने का काम करी, कैसे अपने आप को शेप को चेंज कर दिया इसने और इसके ऊपर पूरा का पूरा बैक्टीरिया को इनगल्फ करने का काम करी। इसी इनगल्फ करने के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फैगोसाइटोसिस कहते हैं। और ये अपने अंदर ढेर सारा रखी है क्या, लाइसोसोम्स, जिसके अंदर एंजाइम्स भरे हुए हैं। उन लाइसोसोम से क्या करती है, ये डिस्ट्रॉय करती है इन बैक्टीरिया को। एक इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे कि ये लाइसोसोम्स को रीजनरेट नहीं कर सकती। लाइसोसोम जो अग-, अगर इन्होंने एक बार लाइसोसोम को यूज कर लिया तो ये उस लाइसोसोम्स को फिर से दोबारा नहीं बना सकती। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा तो ब्लड के अंदर है, इनका परसेंटेज 60 से लेकर 65% तो ब्लड में प्रेजेंट है, लेकिन इनकी डेथ बहुत जल्दी हो जाती है। अगर इन्होंने एक बार यूज़ कर लिया लाइसोसोम्स को तो इनका लाइसोसोम्स खत्म हो जाता है, इसीलिए इनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो ये अपने आप को फिर से दूसरे पैथोजन के लिए एक्टिव नहीं रख पाती। इसी के अपोजिट अगर बात करेंगे, हम देखते हैं यहाँ पे, तो न्यूट्रोफिल्स के अंदर देखा जाए तो कितने लोब ऑफ न्यूक्लियस प्रेजेंट है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या दिखाई दिया, यहाँ पे 2 से 5, कुछ में बुक में क्या होता है 2 से 6 या 2 से 7 लोब्स भी लिखा रहता है। तो इसमें क्या है, मैक्सिमम लोब प्रेजेंट है, आप ये रखिए यहाँ पे। नंबर 1 क्या हो गया, ये परसेंटेज में भी है, और नंबर 1 क्या है, ये लोब्स में भी है। तो हर चीज में क्या होगा, नंबर 1 होगा। न्यूट्रो क्यों नाम दिया गया, क्योंकि ये न्यूट्रल पिंक डाई से क्या होती है, स्टेन होती है, और इसीलिए क्या रखा गया यहाँ पे न्यूट्रोफिल्स, क्योंकि ये न्यूट्रल कलर को क्या कर रही है, लविंग कर रही है, न्यूट्रल डाई को लविंग कर रही है यहाँ पे। अगर क्वेश्चन आता है कि हमारे बॉडी के अंदर जो एक मिनट की बात कर रहे हैं, तो हमारे बॉडी के अंदर जो फर्स्ट रिस्पॉन्स है किसी भी इन्फ्लेमेशन के टाइम में, जो फर्स्ट रिस्पॉन्स क्रिएट होता है, ये कौन करता है, तो ये न्यूट्रोफिल्स करती है। ये न्यूट्रोफिल्स तुरंत क्या करती है, उस प्लेस पे माइग्रेट करती है जहां पे इन्फ्लेमेशन हुआ है। इन्फ्लेमेशन का मतलब क्या होता है कि ऐसी प्लेस जहां पे रेड कलर का शाइन दिखाई दे रहा है, रेड रेड अपीयरेंस हो रहा है। रेड अपीयरेंस क्यों हो रहा है वहाँ पे? क्योंकि वहाँ पे ब्लड फ्लो काफ़ी तेज कर दिया गया है। ब्लड फ्लो इसलिए तेज कर दिया गया है कि उसी ब्लड के थ्रू हमारी डब्ल्यू बी सीज वहाँ पहुँचेंगी और वहाँ के आए हुए बैक्टीरिया को वहाँ पे किल करने का काम करेंगी। तो ब्लड का फ्लो ज़्यादा होने से वो प्लेस रेड कलर की हो जाती है, फिर डब्ल्यू बी सीज वहाँ पहुँचती हैं, फिर वहाँ फाइट करती हैं, फिर वहाँ पे पस का फॉर्मेशन होता है। तो वो रेड कलर का अपीयरेंस, स्वेलिंग, स्वेलिंग भी हो जाती है क्योंकि वहाँ पे ब्लड के साथ ऑक्सीजन भी पहुँचाई गई, ऑक्सीजन की जरूरत है इन डब्ल्यू बी सीज को फाइट करने के लिए, तो उनके लिए उस प्लेस पे वहाँ पे स्वेलिंग हो जाएगी, साथ में रेडनेस हो जाएगा। That condition is called the inflammation. आप इस पॉइंट को याद रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट की तरफ। जैसे यहाँ देखिए, ये ब्लड में मूव कर रही है ये हमारी न्यूट्रोफिल। अब ये टिश्यू वाले रीजन में यहाँ पे एक बैक्टीरिया प्रेजेंट दिखाई दिया यहाँ पे। अब ये सेल्स यहाँ से ब्लड कैपिलरी को क्रॉस करते हुए by the process of diapedesis ये निकल गई कहाँ पे, टिश्यू के अंदर। इसने रिलीज किया, देखिए यहाँ पे हिस्टामाइन रिलीज किया। हिस्टामाइन एक केमिकल होता है जो क्या करता है, वो प्रॉपर वे में इसको एक्टिव कराने का काम करता है। और ये देखिए यहाँ पे इसने क्या कर दिया, यहाँ पे इसको ये रिलीज कर दिया इसमें यहाँ पे। तो ये केमिकल, ये एंजाइम्स रिलीज कर रही है, यहाँ कह सकते हैं इसको, हिस्टामाइन नहीं, इसको कह रहे हैं एंजाइम रिलीज कर रही है यहाँ पे। और ये प्रॉपर तरीके से क्या कर दिया, देखिए बैक्टीरिया है, इनको इनगल्फ करने का काम कर रही है by the process of the phagocytosis. देखते हैं नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे जो लोब्स हैं, न्यूक्लियस के लोब्स हैं, एक लोब्स ऐसे हो गया, दूसरा लोब ऐसे हो गया यहाँ देखिए, तीसरा लोब्स ऐसे हो गया यहाँ पे, फोर्थ लोब ऐसे हो गया यहाँ पे, ये जो फिफ्थ लोब यहाँ पे ऐसे हो गया। तो ये जो आपस में जो कनेक्शन पॉइंट दिखाई दे रहा है, ये कनेक्शन पॉइंट है, ये कनेक्शन पॉइंट है, ये कनेक्शन पॉइंट है, ये कनेक्शन पॉइंट है, किससे कनेक्टेड है यहाँ पे? तो ये जो क्रोमेटिन हमारे न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, सेम यहाँ भी प्रेजेंट है। तो ये क्रोमेटिन क्या करते हैं, हर लोब को यहाँ पे जोड़ने का काम करते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको याद रखना है। तो ये कनेक्टेड किसके थ्रू होते हैं, ये क्रोमेटिन के थ्रू क्या होते हैं, आपस में कनेक्टेड होते हैं। जैसे जैसे ये मैच्योर हो जाती है तो इसके अंदर का जो न्यूक्लियस के अंदर का जो न्यूक्लियोलस है वो क्या होता है, डिसअपियर हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये मैच्योर न्यूट्रोफिल के अंदर क्या दिखाई दिया कि न्यूक्लियोलस क्या हो गया, ये डिसअपियर होने का काम कर दिया। और न्यूक्लियोलस फॉर्म क्या करता है, न्यूक्लियस साइट होता है क्या, राइबोसोम फॉर्मेशन का। अगर राइबोसोम नहीं होगा तो प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं होगा, प्रोटीन का फॉर्मेशन नहीं होगा तो लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन नहीं होगा। और लाइसोसोम्स जब एक बार यूटिलाइज हो गए तो क्योंकि राइबोसोम्स बनता ही नहीं है, इसलिए ये बहुत जल्दी क्या होती हैं, इनकी क्या होती है, डेथ हो जाती है। ये फिर से इसीलिए इनका परसेंटेज ज़्यादा रखा गया क्योंकि ये इनकी डेथ भी क्या हो रही है, जल्दी जल्दी हो रही है। तो एवरेज लाइफ स्पैन की बात करें, अगर इनएक्टिव फॉर्म में है, अगर किसी बैक्टीरिया के कॉन्टेक्ट में नहीं आया है, तो हमारे ब्लड सर्कुलेशन में इसकी लाइफ क्या होती है, 5 से लेके 135 आवर्स तक होती है। इसे आप 24 आवर्स से लेके कन्वर्ट कर सकते हैं 135 आवर्स के बीच में, डे में कन्वर्ट कर सकते हैं आप यहाँ पे।
इनके अंदर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है, एब्सेंट दिखाई दे रहा है न्यूट्रोफिल्स के अंदर। और रफ आपने पढ़ा है सेल के अंदर कि रफ एंडोप्लाज्मिक के आउटर सरफेस पे राइबोसोम्स क्या होते हैं, अटैच होते हैं, और वहीं पे क्या करते हैं, ये ट्रांसलेशन का काम करते हैं। ट्रांसलेशन का मतलब क्या कि ये प्रोटीन फॉर्मेशन का काम करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस का काम करते हैं। तो मैं बता रहा हूं यहां पे कि आप याद रखेंगे कि न्यूट्रोफिल्स के अंदर लाइसोसोम्स अगर एक बार यूटिलाइज हो गए तो लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन दूसरी बार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसके पीछे रीजन क्या है कि उनके अंदर रेटिकुलम एब्सेंट दिखाई दिया, न्यूक्लियोलस एब्सेंट दिखाई दिया, ये रीजन है इसके बिहाइंड। अगर हम बात करें ये टिश्यू के अंदर अगर प्रेजेंट हैं, ये सर्वाइव कर रही हैं, तो इनका जो लाइफ स्पैन क्या होता है, वन से टू डेज का होता है। ये टिश्यू के अंदर माइग्रेट कर जाती हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट के पॉइंट पे हम यहाँ पे हम देखेंगे यहाँ पे फैगोसाइटोसिस का प्रोसेस। फैगोसाइटोसिस एक एक्टिव प्रोसेस होता है। एक्टिव का मतलब क्या, इस प्रोसेस में सेल क्या करती है, एटीपी को कंज्यूम करती है। ये आपको फॉरेन पार्टिकल दिखाई दे रहा है, लार्ज पार्टिकल दिखाई दे रहा है। ये पार्टिकल 0.5 म्यू माइक्रोन तक हो सकता है। यहाँ पे देखते हैं, अब ये जो है ये इंटर कर गया, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है ये अपने आप को ऐसे अंदर की तरफ इन्वेजिनेट करती है और इस मटेरियल को अपने इस छोटे से जो डीप नेक स्ट्रक्चर बना हुआ है इसके अंदर पैक करती है। अब देखिए ये जो पूरा का पूरा ऐसे थी, ये ऐसे क्या हो गई, आपस में कनेक्टेड हो गई। ये अब ये जो बन गया, ये बना हुआ पोर्शन क्या कहला रहा है यहाँ पे, फैगोसोम कहला रहा है, और फैगोसोम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे जो फैगोसोम को हम वैक्यूल भी कह सकते हैं, या स्पेशली क्या बोलेंगे, फैगोसोम ही बोलेंगे इसको हम। इसके अंदर क्या है, जो बैक्टीरिया मान लीजिए वो प्रेजेंट है इसके अंदर। ये बैक्टीरिया क्या होगा, इसको अपने एंजाइम्स के थ्रू क्या करेगी, यहाँ पे ये लाइसोसोम के थ्रू क्या करेगी, इसको डाइजेस्ट करने का काम करेगी, इसको किल करने का काम करेगी। तो फैगोसाइटोसिस का मतलब क्या कि बैक्टीरिया जब क्या कर रही है, इनगल्फ कर रही, जो बैक्टीरिया को इनगल्फ कर रही है हमारी क्या, डब्ल्यूबीसी जो इनगल्फ कर रही हैं, तो उसे क्या बोल रहे हैं, फैगोसाइटोसिस कह रहे हैं। और कौन सी डब्ल्यूबीसी, तो बस दो रहेंगी, मोनोसाइट एंड द न्यूट्रोफिल। आपको इसको भूलेंगे नहीं, याद रखेंगे इसे आप। दिखाई दिया आपको यहाँ देखिए कि ये जो है ये अलग-अलग प्रोसेस फॉर्म हो रहा है। यहाँ पे दूसरे बैक्टीरिया को कैच कर लिया, यहाँ पे दूसरे बैक्टीरिया को कैच कर लिया इसने। अंदर क्या किया, इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू एक वेस्किल बनाया। इस वेस्किल के अंदर देखिए यहाँ पे प्रेजेंट है बैक्टीरिया, और इस वेस्किल को ही क्या कर रहे हैं हम, फैगोसोम बोल रहे हैं। अब एंट्री क्या कर रहे हैं क्या हम लोग, फैगोसाइटिस बोल रहे हैं। अगर ये प्रॉपर यहाँ पे देखिए लाइसोसोम आया, लाइसोसोम में जो एंजाइम है ये आपस में देखिए फ्यूज कर गया, यहाँ पे ये पूरा का पूरा बैक्टीरिया डाइज कर दिया गया और डाइज करके इसके वेस्ट को बाहर निकाल दिया गया। अब सेल से बाहर निकाला जा रहा है तो एक्सो का मतलब क्या, एग्जिट।
सेल से एग्जिट किया जा रहा है तो हम क्या बोल दिए इसको, हम एक्सोसाइटोसिस कर दिए। और ये क्या है, ये डाइजेस्टिंग वेस्ट है, ये डाइजेस्ट किया हुआ वेस्ट है, जो भी बैक्टीरिया था उसको डाइजेस्ट कर लिया गया। मूव करते हैं हम इसको नेक्स्ट पॉइंट में। एक्सोसाइटोसिस भी क्या होगा, ये एटीपी वाला एक एक्टिव प्रोसेस होगा, और ये भी क्या है, एटीपी कंज्यूम करता है, ये भी क्या होगा, एक एक्टिव प्रोसेस होगा। मोनोसाइट की बात करेंगे हम। मोनोसाइट की जो साइज देखिए यहाँ पे क्या है, ये 15 से लेके 30 म्यू माइक्रोन की दिखाई दे रही है, और इसका जो परसेंटेज ब्लड के अंदर है ये 6 से लेके 8% यहाँ पे ब्लड में प्रेजेंट होता है। ये डिफरेंट प्लेसेस पे मूव करती रहती है, माइग्रेट करती है ब्लड स्ट्रीम में, और ये इंटर कर जाती है टिश्यू के अंदर, और वहाँ पे जाके अपने आप को बदल लेती है और वहाँ पे जाके फिक्स हो जाती है। जैसे कि एग्जांपल की बात करें हम, लीवर सेल, लीवर के अंदर वहाँ पे मैक्रोफेज प्रेजेंट हैं जो फिक्स्ड होती हैं, वो अपने प्लेस से हिल नहीं सकती, वो फिक्स होती हैं। लेकिन इनके जो प्रोसेस हैं, ये प्रोसेस दिखाई दे रहे हैं, इनके अंदर लगातार क्या होता है, मूवमेंट होता रहता है। जैसे मूवमेंट क्या होगा, होता रहेगा यहाँ पे। तो इनके प्रोसेस में क्या होता है, मूवमेंट होता है कैच करने के लिए बैक्टीरिया को। लेकिन ये क्या होती हैं, अपने प्लेस पे क्या रहती हैं, फिक्स रहती हैं। इसके पहले मैंने अपलोड किया था, आपको देखा होगा, आप जाके देख सकते हैं। लीवर वाले प्रोसेस में कुफर सेल्स के बारे में डिटेल में बताया गया है। कुफर सेल एक इंपॉर्टेंट सेल है, एक इम्यून सेल है लीवर की। तो इसका स्ट्रक्चर, इसके फंक्शंस को आप जाके लीवर में जरूर पढ़िए, एग्जामिनेशन में आता है। मूव करते हैं हम अदर फंक्शंस के बारे में। तो ये दिखाई दिया जो मोनोसाइट्स होती हैं ये टिश्यू के अंदर इंटर कर जाती हैं, वहां पे जाके मैक्रोफेज की तरफ काम करती हैं। मैक्रोफेज का मतलब क्या, एक बड़ी सेल, मैक्रो का मतलब काफी बड़ी, फाज माने क्या, टू किल। एक बड़ी सेल जो किल करने का काम करती है बैक्टीरिया को, इसको कॉल द मैक्रोफेज कहते हैं। वहां जाके ये जो डेड सेल्स होती हैं, जो डेड सेल्स की डिब्रीज होती हैं, मान लीजिए सेल्स के अंदर कुछ चीज ब्रेक डाउन हो गई, उसको सेल ने निकाल के बाहर कर दिया, तो उसको क्या करती हैं, ये रिसीव करने का काम करती हैं, उसको डिस्कार्ड करती हैं, इसको डाइजेस्ट करती हैं। साथ में जो वहाँ पे आए हुए जो ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो पैथोजेंस हैं, जो हमारे बॉडी को इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं लीवर में, ब्रेन में, टिश्यूज़ के अंदर, उनको वहाँ के आके किल करने का काम करती हैं। तो मोनोसाइट्स जो हैं <clears throat> अपने शेप को, अपने साइज को चेंज करती हैं, कन्वर्ट कर सकती हैं और अपने आप को टिश्यू में ले आके फिक्स कर सकती हैं। आप ध्यान देंगे यहाँ पे, देखते हैं यहाँ पे जस्ट अपोजिट है न्यूट्रोसाइट्स के। ये ये देखिए यहाँ पे मोनोसाइट्स जो होती हैं ये अपने able are replace their lysosomes content. अगर एक लाइसोसोम्स खत्म हो गया तो ये दूसरा फॉर्म कर लेंगी, यहाँ पे दूसरा फॉर्म करेंगे, तीसरा फॉर्म करेंगे यहाँ पे, और ये फाइट करती रहेंगी क्योंकि लाइसोसोम्स इनके पास किल करने का इंस्ट्रूमेंट प्रेजेंट है। अगर आप देखें एक सोल्जर जो है उसके पास अगर गोला बारूद खत्म हो गया, गन से गोली खत्म हो गई तो वो टेररिस्ट को किल नहीं कर सकता है और टेररिस्ट इस पर अटैक करके मार सकता है इसको। लेकिन अगर उसके पास लगातार सोल्जर के पास नए नए गोला बारूद जो गोलियाँ हैं वो लगातार दी जा रही हैं, तो लगातार आने वाले टेररिस्ट को किल करता रहेगा, किल करता रहेगा, किल करता रहेगा। सेम इसकी तरह यहाँ दिखाई दे रहा है। तो इन मोनोसाइट्स के पास क्या दिखाई दिया आपको, ये जो लगातार लाइसोसोम्स कंटेन क्या है यहाँ पे फॉर्म होते जा रहे हैं, इसलिए ये कोई भी आने वाले सेल्स को, जो हार्मफुल सेल्स हैं, जो पैथोजेंस हैं, उनको किल करती रहती है और अपनी लाइफ को बनाए रखती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ये ध्यान देने वाली बात है, इसे क्वेश्चन आ सकते हैं। इनका जो न्यूक्लियस दिखाई दिया वो क्या है, किडनी शेप का न्यूक्लियस है। किडनी शेप कहिए या हार्स शू शेप कहिए, दोनों क्वेश्चन आ सकता है। किडनी शेप या क्या कहेंगे इसको हम, हार्स शू शेप, जो घोड़े की नाल होती है उसके शेप का दिखाई देता है यहाँ पे। और ये क्या है, ए ग्रेनुलोसाइट्स यहाँ दिखाई दे रही है। अब अगर बात करें, ये काफी बड़ी हैं, बड़ी हैं क्यों है बड़ी, क्योंकि इनके सेल के अंदर साइटोप्लाज्म बहुत ज्यादा है। अगर साइटोप्लाज्म क्यों ज्यादा है क्वेश्चन आता है, तो साइटोप्लाज्म जब ज्यादा रहेगा, हम देखते हैं इसको डायग्राम को फिर से यहाँ पे पीछे जाके, फिर आपको क्लियर होगा। यहाँ देखिए, साइटोप्लाज्म अगर ज्यादा रहेगा तभी ये अपने अंदर ढेर सारे प्रोटीन को फॉर्म कर सकती हैं और ये नए नए लाइसोसोम्स को क्या करेंगी, फॉर्म कर लेंगी। अगर मटेरियल ही नहीं रहेगा फैक्ट्री के अंदर तो नया प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कैसे होगा। तो इसीलिए यहाँ पे साइटोप्लाज्म का अमाउंट यहाँ पे एबंडेंट रखा गया है, जिसके थ्रू ये अपने गोली बारूद that is called the lysosomes को क्या करती हैं, ये ये फॉर्म कर सकती हैं। यहाँ पे आप इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ पे मूव करते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। यहाँ पे नई सेल आ रही है, देखते हैं इसको हम लोग। यहाँ पे यहाँ कुछ नई सेल्स दिखाई दी, ये कौन सी सेल्स हैं अब देखते हैं। यहाँ पे कुछ हमारे बॉडी के अंदर सेल्स हैं जो ल्यूकोसाइट्स हैं, जनरली वो मोनोसाइट्स हैं, वो माइग्रेट करती हैं टिश्यू के अंदर और वहाँ जाके क्या होती हैं, परमानेंट फिक्स हो जाती हैं। परमानेंट वहाँ पे उनका घर हो गया वहाँ पे टिश्यू के अंदर, और वो वहाँ पे क्या हो गई, फिक्स्ड हो गई। उन्हें क्या बोल रहे हैं, फिक्स्ड मैक्रोफोज मैक्रोफेज। जैसे कि हमने एग्जांपल दिया था यहाँ पे कुफर सेल्स, कुफर एक साइंटिस्ट थे, उनके नाम पे रखा गया कुफर सेल यहाँ पे। अब यहाँ देखिए, अब वो वहाँ पे क्या कर रही हैं, फंक्शंस क्या करेंगी, प्ले करेंगी इम्यून सिस्टम का। अगर कोई भी इन्वेडर्स आते हैं, कोई भी बैक्टीरिया वहाँ पे आता है, कोई भी पैथोजेंस आते हैं, उनको वहाँ किल करने का काम करेंगे। कुफर सेल्स मैंने बताया इनके प्रोसेस में इनकी जो निकले हुए हैं आउटर स्ट्रक्चर, उनमें मूवमेंट होता है, लेकिन ये सेल्स क्या होती हैं, फिक्स्ड होती हैं, आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे। इसी तरह की सेल जो दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे, क्या आप देखिए यहाँ पे हिस्टोसाइट्स, दूसरी सेल क्या दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे, they are called the dendritic cells की बात करेंगे हम, ठीक है। मास्ट सेल जो टिश्यू में प्रेजेंट होती है, हिस्टोसाइट्स की बात कर रहे हैं, ये भी टिश्यू में प्रेजेंट दिखाई दे रही है यहाँ पे क्या, और माइक्रोग्लिया, ये सारी की सारी सेल्स हम देखते हैं अभी नेक्स्ट फॉर्म में। ये सारी की सारी सेल्स क्या हैं, ये थी मोनोसाइट्स, और अपने आप को क्या कर लिया उन्होंने, अलग अलग प्लेस पे इसको अपने आप को हमने अलग अलग नाम दिया। देखते हैं ये है डेंड्राइटिक सेल्स। क्यों नाम रखा गया डेंड्राइटिक सेल्स? क्योंकि इसका जो अपीयरेंस है, देखिए ये ट्री के ब्रांचेस की तरह इसका अपीयरेंस दिखाई दे रहा है। ढेर सारे यहाँ पे डेंड्राइट्स दिखाई दे। डेंड्राइट्स का मतलब क्या हो रहा है? ट्री लाइक का जो अपीयरेंस होता है, they are called the dendrites. Dendrites called tree like appearance. ये रिस्पॉन्सिबल किसके लिए है? ये एडॉप्टिव इम्यून रिस्पॉन्सेज के लिए हैं, वहीं फिक्स हैं। और ये हमारे बॉडी की क्या है? सोल्जर्स हैं, जिन्हें क्या करते हैं हम? सेंटिनल्स कहते हैं। ये सोल्जर्स हैं और ये लगातार क्या करती हैं? ये मूव करती रहती हैं। ये जनरली क्या होती हैं? ये फिक्स रहती हैं, लेकिन ये क्या करती हैं? अपने प्रोसेस से लगातार क्या करती हैं? चेक करती रहती हैं कि अगल बगल कोई बैक्टीरिया, वायरस या पैथोजेंस तो नहीं आए हुए हैं। तो ये हमारे बॉडी की क्या हो गई है? सोल्जर्स हो गई। और नाम क्या रखा गया इनका? डेंड्राइटिक सेल्स रखा गया। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि मोनोसाइट दो टाइप की हो सकती हैं। मैक्रोग्लिया की बात करें तो सबसे पहले मैक्रोग्लिया, माइक्रोग्लिया। अब यहां मैक्रोग्लिया की बात कर लें तो ये सेल्स क्या हैं? ये एक स्पेशलाइज्ड मैक्रोफेज हैं और ये कहाँ पाई जा रही है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमारे ब्रेन के अंदर जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, जिसमें ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आता है, इसमें क्या आ रहा है? ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड आता है, that is called the part of the central nervous system, जिसको इकोडर्म से फॉर्म, इकोडर्म से फॉर्म होता है, इकोडर्म से फॉर्म होता है। ध्यान देंगे इस पर आप, आप, आप यहाँ पे। तो ये यहाँ प्रेजेंट है और वहां पे ये जो ओल्ड न्यूरॉन्स हैं जिनकी डेथ हो चुकी है या जिनके अंदर इन्फेक्शन हो चुका है, वो उनको क्या करती है? किल करने का काम करती है, मैनेज करने का काम करती है। तो ये हमारे सीएनएस के लिए, सीएनएस के हेल्थ को मेंटेन करने के लिए एक इंपॉर्टेंट मैक्रोफेज है। क्वेश्चन आता है कि हमारे सीएनएस के अंदर कौन सी मैक्रोफेज प्रेजेंट है, तो आंसर क्या होगा इसका? माइक्रोग्लिया बोलेंगे यहाँ पे। ये इसका प्रोसेस देखिए यहाँ दिखाई दे रहा है, जो साइटोप्लाज्मिक प्रोसेस है। और यहाँ देखिए माइक्रोब्स एंड सेलुलर डेब्रीज यहाँ पे क्या हो रहे हैं, ये इसके थ्रू इंजेस्ट किए जा रहे हैं, अंदर जाएंगे यहाँ पे सारे के सारे जाने के बाद इसके थ्रू डाइजेस्ट कर दिए जाएंगे। यहाँ पे प्रोसेस डेंड्राइट्स की तरह यहाँ भी दिखाई दे रहे हैं। तो किस किस सेल के अंदर डेंड्राइट्स दिखाई दिया आपको? डेंड्राइटिक सेल्स के अंदर, माइक्रोग्लिया के अंदर, जो क्या है हमारे सेल्स के अंदर प्रेजेंट है। जो आपने सेल देखा था that is called the mast cells, ये हमारे टिश्यू में प्रेजेंट दिखाई दे रही है। और ये भी क्या करती है, ये जस्ट मास्ट सेल्स जो होती हैं हमारे बेसोफिल की तरह होती हैं। इन दोनों के क्वेश्चन आता है कि which cell is similar to the basophil, तो आंसर क्या होगा? Mast cell and basophil क्या होती हैं, दोनों क्या होती हैं, सिमिलर होती हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। जो केमिकल ये रिलीज करेगी वही केमिकल क्या करेगी, ये रिलीज करने का काम करती है। ये डिफरेंट टाइप के सेल्स, ये बी सेल्स, ये टी सेल्स, ये इस्नोफिल्स, ये डेंड्राइटिक सेल्स हमने देखा अभी, ये मैक्रोफेज जो काफ़ी बड़ी दिखाई दे रही है, ये मोनोसाइट्स, ये न्यूट्रोफिल्स। हम सब सेल्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं और आगे भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो सेल आ रही है वो है एस्नोफिल।
इसका जो ब्लड में परसेंटेज है ये क्या है, एक दो तीन मान सकते हैं, ई फॉर एक दो तीन। यहाँ देखिए यहाँ पे दो से तीन परसेंट यहाँ पे प्रेजेंट है यहाँ पे। और ये क्या है, ये एसिड लविंग, इस्नोफिन क्या है, एक एसिड डाई है, तो उस डाई से क्या होती हैं, ये स्टेन होती हैं, इसलिए नाम दे दिया गया है इस्नोफिलिक। इओसिन, इओसिन से ये डाई होती हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर क्वेश्चन आता है इस्नोफिल किससे डाई हो रही है तो क्या कहेंगे, इओसिन से क्या हो रही है, डाई हो रही है, इसलिए क्या नाम कहा गया उसको। और इनके साइटोप्लाज्म के अंदर आपको ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं। इन ग्रेन्यूल्स के अंदर क्या है, एंजाइम्स हैं, प्रोटीन्स क्या है, यहाँ पे फिलअप है, यहाँ पे क्लियर है। यहाँ पे इनकी जो साइज दिखाई दी ये क्या है, ट्वेल्व से लेके फोर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन तक इनकी साइज हो सकती है। और इनके अंदर क्या है, बाई लोब न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है। यहाँ देखिए ध्यान से, अगर डायग्राम देखेंगे, फोकस करेंगे तो एक न्यूक्लियस का लोब ये दिखाई दिया आपको यहाँ पे, और एक लोब ये दिखाई दिया। और ये क्रोमेटिन से क्या है, आपस में कनेक्टेड, ये क्रोमेटिन से आपस में कनेक्टेड दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। इस्नोफिल की बात करते हैं तो इस्नोफिल ये रेजिस्ट करती है किसको, इन्फेक्शंस को, और ये एसोसिएटेड किससे होती हैं यहाँ पे, एलर्जिक रिएक्शंस से। अगर एलर्जिक रिएक्शंस क्वेश्चन, क्वेश्चन में आ गया एलर्जिक रिएक्शंस, तो आप तुरंत क्या करेंगे, इस्नोफिल क्या करेंगे, आप टिक करेंगे उसका आंसर। तो ये इन्फेक्शंस को रोकने का काम करती हैं, एलर्जिक रिएक्शंस को रोकने का काम करती हैं, ध्यान दीजिए आप। इस्नोफिल्स अगर बात करें ब्लड के सर्कुलेशन में तो ये कितने आवर्स तक सर्वाइव कर रही है, टेन से एट से ट्वेल्व आवर्स तक ये सर्वाइव कर रही है। अगर यही टिश्यू के अंदर ऐसे एग्जिस्ट कर रही है तो यहाँ पे इसकी सर्वाइवल की लाइफ क्या हो गई, बढ़ गई, क्योंकि यहाँ पे ब्लड के अंदर पैथोजेंस का अमाउंट ज़्यादा होता है, इसलिए ये इनका लाइफ स्पैन क्या होता है, कम होता है, वो फाइट करती रहती है। लेकिन टिश्यू के अंदर बहुत कम पैथोजन रीच कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पे बाद में क्या होती हैं, स्टिमुलेशन में ये काफ़ी बाद में क्या होती हैं, स्टिमुलेट होती हैं, वहाँ पे जनरली इनका रोल काफ़ी कम होता है, इसलिए इनकी लाइफ यहाँ पे क्या होती है, काफ़ी इंक्रीज कर जाती है। अगर बात करें तो ये वायरल के इन्फेक्शंस को फाइट करती है, और जनरली वायरस, वायरस की अगर बात करें तो उसके अंदर RNA as a genetic material होता है, तो इसके अंदर जो आरएनए को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स होते हैं उन्हें बोलते हैं क्या, आर एन एजेस। क्या बोले इसको हम, आर एन एजेस वाले एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। तो इनके साइटोप्लाज्म के अंदर क्योंकि ये वायरस को किल कर रही हैं तो आरएनएज जो एंजाइम्स हैं वो एबंडेंट अमाउंट में पाए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इसे आप फोकस करेंगे। इस्नोफिल और basophil and the mast cells, ये सारे की सारी क्या है, मेडिएटेड किसके थ्रू होती हैं, एलर्जिक रिस्पॉन्सेज के थ्रू होती हैं। इस्नोफिल भी एलर्जिक रिस्पॉन्स कर रही है, बेसोफिल भी क्या कर रही है, और मास्ट सेल भी कर रही है, टिश्यू में कर रही है, ये ब्लड, ब्लड में कर रही है, और ये क्या कर रही है, ब्लड में कर रही है। जब भी कोई इन्फेक्शन हमारे बॉडी के अंदर होता है तो इसका परसेंटेज, इस्नोफिल का परसेंटेज क्या होता है, काफी तुरंत क्या होता है, राइज कर जाता है।
उस कंडीशन को बोलते हैं क्या, इस्नोफिलिया। इस्नोफिलिया का मतलब क्या कि इस्नोफिल का अमाउंट क्या कर गया, राइज कर गया, और इसका अमाउंट राइज किया, इसका मतलब क्या है कि आपको कोई ना कोई क्या है, इन्फेक्शन हुआ है, किसी पैथोजन की आपकी ब्लड में एंट्री हुई है और इसलिए इसका, इसने नंबर बढ़ा लिया अपना फाइट करने के लिए उसके एलर्जिक रिएक्शन से। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे हम। यहाँ पे, यहाँ पे आ रहा है क्या, बेसोफिल। बी का मतलब मैंने क्या बताया था, बहुत कम। यहाँ देखिए परसेंटेज का, ये ब्लड में सबसे कम पाई जाती है, 0.1 से ये 1% पाई जा रही है। जो साइज इसकी क्या है, 12.12 से लेके 15 म्यू माइक्रोन्स की साइज होती है। ये इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन आ गया ब्लड में सबसे बड़ी सेल कौन सी हो गई, तो क्या हो गया यहाँ पे, मोनोसाइट हो गई। लेकिन अगर क्वेश्चन आ गया कि कौन सी ग्रेनुलोसाइट सबसे बड़ी होती है, तो आप आंसर क्या देंगे यहाँ पे, जिनके अंदर ग्रेन्स पाए जाते हैं वो तीन ही सेल्स होती हैं और उन तीनों में ये बेसोफिल है, ये क्या है, लार्जेस्ट है। ग्रेनुलोसाइट में क्या है, ये लार्जेस्ट है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप ध्यान देंगे यहाँ पे। क्या सिक्रीट कर रही है ये, तो ये सिक्रीट कर रही है हिस्टामाइन। क्वेश्चन आता है हिस्टामाइन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो बोलेंगे क्या आप, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्सेज के लिए ये हिस्टामाइन क्या होता है, रिस्पॉन्सेज होता है। ये हो गया सेल्स, इसमें यहाँ आपको ग्रेनुल्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। मूव करते हैं नेक्स्ट पे हम यहाँ पे। अब ये टू मोर और कंपोनेंट क्या करती है, कंपाउंड फॉर्म, फॉर्म, फॉर्म करती है, इसे बोल रहे हैं क्या हम, सेरोटोनिन। सेरोटोनिन को अगर बात करें तो ये क्या करता है, इंड्यूस करता है इन्फ्लेमेशन को। और दूसरा क्या है, हेपारिन। हेपारिन क्या है, ये एक प्रिवेंट करता है क्या, ब्लड क्लॉटिंग को क्या करता है, ये एंटीकोगुलेंट है। ये हेपारिन हमारे ब्लड, जो ब्लड वेसल्स में मूव करता है उसमें ब्लड को क्लॉट करने से रोकने का काम करता है। ये हो गया हेपारिन। सेरोटोनिन के बारे में दो मैं आपको और बातें बता दूं यहाँ पे। जो सेरोटोनिन है ये हमारे बॉडी का न्यूरोट्रांसमीटर भी कहते हैं। क्या कह रहे हैं इसको हम, न्यूरोट्रांसमीटर भी कह रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है, आ भी सकता है इंपॉर्टेंट आगे यहाँ पे भी। एक मैं और उसको पॉइंट बता दूं, इस सेरोटोनिन को ही हम कहते हैं क्या, wake up hormone. Wake up hormone, ये जगाने वाला हार्मोन है। क्लियर है। साथ में अगर बात करें तो अगर ये वेकअप हार्मोन है तो स्लीपिंग हार्मोन कौन सा होगा, तो हम बोलेंगे उसको क्या, मेलाटोनिन जो है वो स्लीपिंग हार्मोन है। तो अर्ली मॉर्निंग में इसका जो परसेंटेज होता है ब्लड में काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे हमारे आइज पे लाइट का फॉर्मेशन होता है, मेलाटोनिन का फॉर्मेशन बंद हो जाता है और इसका secretion क्या होता है, काफ़ी राइज कर जाता है। अर्ली मॉर्निंग में सनराइज जब आती है तो मेलाटोनिन का फॉर्मेशन बंद हो जाता है। मूव करते हैं नेक्स्ट की तरफ हम यहाँ पे लिम्फोसाइट की बात करते हैं। लिम्फोसाइट को मैंने बताया था यहाँ पे कि इसकी जो लाइफ स्पैन होता है वो ईयर्स में होता है। जो मेमोरी सेल्स होती हैं उनका जो लाइफ स्पैन क्या होता है वो ईयर्स में होता है। मेमोरी सेल का मतलब क्या कि ये जो सेल्स हैं ये क्या करती हैं, जो भी पैथोजेंस आते हैं उनका केमिकल स्ट्रक्चर अपने अंदर फीड कर लेती हैं और वो क्या करती हैं, जनरेशन बाय जनरेशन क्या करती हैं, पास करती रहती हैं दूसरे सेल्स को। इसके थ्रू क्या होता है, इसके अंदर मेमोरी सेल्स, मेमोरी क्या होती बनी रहती है। और जैसे ही उस टाइप का केमिकल जब कई सालों बाद आता है तो इनको उसके केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में पता रहता है और बी सेल्स उसके अकॉर्डिंग क्या करती है, एंटीबॉडी रिलीज करती है, एंटीबॉडी रिलीज करती है बी सेल्स और उस पैथोजन को वो किल कर दिया जाता है। लिम्फोसाइट्स लिम्फ में पाए जाने वाली सेल्स भी हैं और ये क्या है, इनका जो परसेंटेज है क्या है, ये 20 से लेके 25% ब्लड में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके बारे में बात करें तो ये थ्री टाइप्स की हैं, हमने डिस्कस कर लिया है, B cell, T cell and N K cell. एक एक को करके हम देखते हैं यहाँ पे कि कौन कौन सी सेल यहाँ प्रेजेंट है। ये दिखाई दी आपको T cell, exactly B cell की तरह दिखाई दे रही है। देखते हैं ये क्या है, एन के सेल, इसके प्रोसेस दिखाई दे रहे हैं। इन सब के बारे में हम देखेंगे यहाँ पे। तो ये क्या हो गया, एन के सेल मतलब क्या, इसे क्या बोल रहे हैं हम, क्या इसे हम नल सेल भी कहते हैं, या हम क्या बोल रहे हैं इसको, हम N U double L null cell भी कहते हैं, या क्या बोल रहे हैं इसको हम एन के सेल भी कहते हैं। एन के सेल का मतलब क्या, नेचुरल किलर सेल्स। जनरली ये हमारे बॉडी के अंदर जो कैंसरस सेल होती हैं उन्हें ये किल करने में क्या करती हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। जो ओल्ड सेल्स होती हैं उन्हें किल करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो ये थ्री टाइप्स का हमने देखा यहाँ पे क्या, T cells, B cells and N K cells. और इनके, इनका जो अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसके अंदर क्या होता है, काफ़ी लार्ज न्यूक्लियस दिखाई देता है। देखिए आप पूरा सेल में क्या हो रहा है, ये कवर किया जा रहा है, यहाँ पे पूरे सेल को कवर किया जा रहा है। पे लिम्फोसाइट का न्यूक्लियस क्या है, ये काफ़ी लार्ज है। डीएनए कंटेंट क्या है इसमें प्रेजेंट है, काफ़ी लार्ज होगा इसलिए न्यूक्लियस यहाँ पे प्रेजेंट, न्यूक्लियस काफ़ी बड़ा दिखाई दे रहा है यहाँ पे। अब बी सेल की बात करते हैं, क्यों नाम रखा गया बी सेल। जनरली हम ये जानते हैं बी सेल का मतलब क्या होता है, बोन मैरो में पाई जाने वाली सेल। लेकिन इसका जो नेमिंग किया गया है, ये बर्ड के अंदर एक लिम्फेटिक आर्गन प्रेजेंट होता है, इसे क्या बोलते हैं, बर्सा बोलते हैं। ये जो ब्रशा है ये एक साइंटिस्ट का नेम है, उसके नाम पे रखा गया है। ये लिम्फेटिक आर्गन है, ये बर्ड्स के अंदर पाया जाता है, बर्सा लिम्फेटिक आर्गन है, उसके नाम पे बी सेल का नाम रखा गया बी सेल। क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर बोन मैरो प्रेजेंट होती है तो हम इसे कोरिलेट करते हैं क्या, बी का मतलब बोन मैरो, लेकिन किसके नाम पे पड़ा है यहाँ पे, तो ये बर्सा के नाम पे पड़ा है, जो लिम्फेटिक आर्गन है बर्ड्स के अंदर, जो उसके क्लोएका के पास प्रेजेंट होता है वहां पे। और वहां पे क्या होती हैं, डिराइव की जाती हैं। जनरली क्या करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं लार्ज क्वांटिटी में एंटीबॉडीज। हम एंटीबॉडीज लास्ट में देखेंगे डिटेल फॉर्म में। ये एंटीबॉडीज ऐसे केमिकल्स होते हैं जो हमारे एंटीजन्स को कैच करके उनको न्यूट्रलाइज करने का काम करते हैं, विच देन न्यूट्रलाइजेस द जो आने वाले फॉरेन इन्वेडर्स हैं, जो पैथोजेंस हैं, जस्ट लाइक बैक्टीरिया, और उनको क्या करते हैं, किल करने का काम करते हैं। तो बी सेल डायरेक्ट किल नहीं कर रही है, ये केमिकल्स बना रही है, कौन सा, एंटीबॉडीज, उनको कहती है जाओ आप जाके जो आए हुए बैक्टीरिया हैं उनको किल करो। वही जो टी सेल होती है ये क्या करती है, खुद जाके उनसे फाइट करने का काम करती है। तो ये खुद जा रही है फाइट करने और ये क्या कर रही है, अपने केमिकल्स को क्या कर रही है, सेंड कर रही है, जस्ट लाइक द एंटीबॉडीज को सेल कर, सेंड कर रही है वहां पे किल करने के लिए। एंटीबॉडीज किसके बने होते हैं, तो ये एंटीबॉडीज बने होते हैं प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स होते हैं जो इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सिक्रेट किए जाते हैं। क्लियर है यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि जो साइटोटॉक्सिक सेल्स होती हैं वो डिफरेंट टाइप की होती हैं। जैसे यहाँ देखिए टी हेल्पर सेल की बात कर लें जो प्रोड्यूस करती हैं क्या, साइटोकाइनिन, ये केमिकल है जो डायरेक्ट करता है हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को। तो ये किसके लिए क्वेश्चन आ गया कि साइटोकाइनिन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो बोलेंगे क्या इम्यून रिस्पॉन्सेज क्या करता है, ये क्रिएट करने का काम करता है। अगर बात कर लें हम लोग यहाँ पे तो जो अदर टी सेल्स हैं क्या बोल रहे हैं, साइटोटॉक्सिक टी सेल्स कह रहे हैं, जो प्रोड्यूस करती हैं toxic granules that contain the powerful enzyme. बिना एंजाइम के कोई भी सेल्स या इन्फेक्टेड पैथोजेंस को किल नहीं कर सकते। तो ये पावरफुल एंजाइम्स रखी हुई हैं जिनके थ्रू क्या करती हैं, ये आने वाले बैक्टीरिया को, पैथोजेंस को, वायरस को किल करने का काम करती हैं। ये बॉडी से रिलीज करती हैं, वो केमिकल क्या करते हैं, जाके उनको किल करने का काम करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो नेचुरल किलर सेल्स है, हम एनके सेल्स कहते हैं, ये lysis of virally infected cells and tumour cells. Lysis का मतलब क्या, ब्रेक डाउन करती है। एक ऐसी सेल्स जिसके अंदर वायरस का इंफेक्शन हो चुका है उसको किल करेगी। साथ में हमारे बॉडी में जो कैंसरस सेल है, जो ट्यूमर सेल फॉर्म हो रही है, हर दिन हमारे बॉडी में समझिए वन से लेके टेन क्या होती हैं, कैंसरस सेल फॉर्म होती हैं, और उन सारी कैंसरस सेल्स को किल कौन करती है, कैंसर को बनने से रोकने का काम कौन करती है, तो नेचुरल किलर सेल कहती है। इस बात को आप याद रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट में हम यहाँ पे टी हेल्पर सेल की बात करते हैं। यहाँ पे ये रिलीज कर रही है, हमने बताया कि साइटोकाइनिन रिलीज करती है एंड ग्रोथ फैक्टर रिलीज करती है, जो रेगुलेट करता है क्या, हमारे अदर इम्यून सेल्स को क्या करता है, रेगुलेट करने का काम करता है। उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, उनको एक्टिव बनाए रखता है, उनके अंदर सिंथेसिस का क्या करता है, रोल प्ले करता है। अब देखिए यहाँ पे साइटोटॉक्सिक टी सेल्स क्या कर रही है, यहाँ पे जो लाइसिस कर रही है, सेम क्या है, ये टी सेल्स का दूसरा फंक्शन है, ये ट्यूमर सेल को कर रही है, और ये क्या कर रही है, एलोग्राफ्ट करने का काम कर रही है। एलोग्राफ्ट आप डिटेल पढ़ सकते हैं हमारे नेक्स्ट आने वाले वीडियो के अंदर, बताऊंगा मैं उसमें आपको। गामा डेल्टा सेल्स की बात करते हैं तो ये हमारे इम्यूनो रेगुलेशंस को क्या कर रही है एंड साइटोटॉक्सिसिटी को क्या कर रही है, मेंटेन करने का काम कर रही है। तो ये टर्म क्या आ रहा है, immuno regulation for the gamma delta T cell की बात करेंगे। एग्जैक्टली सारे के सारे क्या है, कुछ सिमिलर टाइप के फंक्शंस परफॉर्म करते हैं यहाँ पे। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है जिससे क्वेश्चंस आया हुआ है, ये क्या दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे एक एचआईवी दिखाई दे रहा है। इस एचआईवी के अंदर टू कॉपी होता है आरएनए एज ए जेनेटिक मटेरियल का। आरएनए के टू कॉपीज इसके अंदर एचआईवी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये आपको एक दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे, और दूसरा दिखाई दे रहा है आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो क्वेश्चन आता है कि एचआईवी के अंदर कुल कितने जेनेटिक मटेरियल होते हैं, आरएनए की कितनी कॉपीज होती हैं, तो आंसर क्या होगा उसका टू होता है। जेनेटिक मटेरियल क्या है, आरएनए यहाँ प्रेजेंट होता है। अब ये जो एचआईवी है ये टी हेल्पर सेल पे क्या करता है, अटैक करता है, इसके अंदर इंटर कर जाता है और अपने नंबर को क्या करता है, ये इंक्रीज करने का काम करता है। जब नंबर इंक्रीज करता है तो इन सेल्स को क्या करता है, ब्रश करके ये सारे के सारे न्यू वायरस रिलीज हो जाते हैं और ये सेल्स का नंबर लगातार हमारे बॉडी में कम होता रहता है। तो ये वायरस जिस चीज से अटैच होता है, टी हेल्पर सेल पे प्रेजेंट है यहाँ पे सी डी फोर रिसेप्टर्स। नेम क्या है यहाँ पे, सी डी फोर रिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं, इसीलिए हम टी हेल्पर सेल्स को क्या बोलते हैं, सी डी फोर सेल्स भी बोलते हैं। तो अगर क्वेश्चन आ गया कि एच आई वी किस सेल को इन्फेक्ट करने का काम करता है, तो बोलेंगे क्या, सी डी फोर सेल्स को, या क्या बोलेंगे, टी हेल्पर सेल्स को। तो ये टी हेल्पर सेल्स क्या होती हैं, एक फैक्ट्री बन जाती हैं जिनमें क्या करता है ये इंटर करता है, मैक्रोफेजेस की तरह काम करती हैं ये, और इनसे क्या होता है, इनका नंबर क्या होता है, काफ़ी लो होता है। अगर क्वेश्चन आता है कि एच आई वी किनको इन्फेक्ट करने का काम कर रहा है, तो बोलेंगे T helper cells call the C D four cell को। इसे आप रट लीजिए, लर्न कर लीजिए, अपने ब्रेन के अंदर इसको सेव कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। बी सेल्स का मैंने आपको फंक्शन बताया, एंटीबॉडीज को रिलीज करने का काम करती है ये। एंटीबॉडीज किसके बने हुए हैं, प्रोटीन के बने हुए हैं। हमारे बॉडी के अंदर जो इम्यून के एंटीबॉडीज होते हैं, आपने ब्लड ग्रुप में भी पढ़ा होगा एंटीबॉडी, हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं, हम अपने इम्यून सेल की एंटीबॉडीज की बात कर रहे हैं। तो ये टोटल क्या है, ये फाइव टाइप्स की यहाँ पर हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट है। कौन कौन सी, ये है आईजीएम जो हमारे बॉडी की लार्जेस्ट एंटीबॉडी है, और ये ऐसी एंटीबॉडी है जो किसी भी इन्फेक्शन अगर होता है तो सबसे पहले इसका रिस्पॉन्स क्या होता है, जनरेट होता है। तो अगर देखा जाए तो ये क्या है, हमारे बॉडी में फर्स्ट एंटीबॉडी ऐसी है जो रिस्पॉन्स क्या करती है, इनिशियल एक्सपोजर में क्या करती है, जनरेट करने का काम करती है। अगर कहा जाए, क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस कौन सी एंटीबॉडी होगी, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, तो बोलो कहेंगे इसको हम यहाँ पे आईजीएम होती है। और ये क्या है, लार्जेस्ट भी है। ये इसके पास टेन साइट्स होते हैं जिससे के थ्रू मैं अभी आपको डिस्कस करूंगा, ये पैथोजेंस को कैच कर सकती है, एंटीजन को कैच कर सकती है। अगली मैं बात करूंगा यहाँ पे आईजीडी होती है, दूसरा क्या है आईजीजी है, आईजीए है, आईजीई है। इसमें आईजी का मतलब क्या होता है, is called the immunoglobulin. Immune की ये इम्यूनोग्लोबिन, ग्लोबिन क्या है, प्रोटीन है, और इम्यून का है, इम्यून सिस्टम की प्रोटीन है, तो क्या बोल दिए इसको हम, इम्यूनोग्लोबिन बोल दिए, इसका नाम रखा गया। इसको क्लास दिया यहाँ पे क्या आईजीएम, आईजीडी, आईजीई। ये इन्फेंट में बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या होती है, प्रेजेंट होती है। देखते हैं यहाँ पे इसको आगे मूव करते हैं हम यहाँ पे। इसके साथ ही अगर क्वेश्चन आता है हमारे ब्लड के अंदर सबसे ज़्यादा एंटीबॉडी कौन सी प्रेजेंट होती है, तो हम बोलेंगे क्या आईजीजी जो है ये मोस्ट अबंडेंट एंटीबॉडी हमारे ब्लड में प्रेजेंट है। अलग अलग बुक अलग अलग परसेंटेज लिखते हैं, कुछ लिखते हैं 70 से 75, कुछ लिखते हैं 75 ओनली, कुछ लिखते हैं 72। तो आप रेंज मान के चलिए 70 से लेके 75 क्या होती है हमारे ब्लड प्लाज्मा के अंदर ये प्रेजेंट होती है। तो सबसे ज़्यादा कौन सी है? आईजीजी जो है ये प्रेजेंट है। आईजीएम क्या है? ये सबसे लार्जेस्ट है और ये सबसे पहले क्या होती है, रिस्पॉन्स क्रिएट करती है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस ये क्या करती है, कॉज करती है। साथ में मैं बात करूंगा यहाँ पे, मैंने दिखाया आपको आईजीएम की बात करेंगे हम यहाँ पे। अब देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस क्या आता है। आईजीएम जो है इसका जो परसेंटेज दिखाई दे रहा है 5 से लेके 10% हमारे ब्लड सीरम में ये प्रेजेंट है, ब्लड के अंदर ये प्रेजेंट दिखाई दे रही है यहाँ पे। वही जो आईजीए की बात करें तो ये क्या है, अप्रॉक्स 15% दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे। आईजी, आईजीडी की बात करें तो कितना हो गया यहाँ पे, 0.25% की बात करें। सबसे जो कम है, अगर आईजीजी सबसे ज्यादा है तो आईजीई क्या है, सबसे कम है, ये लोएस्ट दिखाई दे रही है, लीस्ट दिखाई दे रही है, ब्लड के अंदर प्रेजेंट दिखाई दे रही है यहाँ पे। क्लियर है, ये एलर्जिक रिस्पॉन्स के लिए है यहाँ पे। आईजीजी जो एक ऐसी एंटीबॉडी है जो मदर के बॉडी में जो फेटस होता है तो मदर के प्लेसेंटा के थ्रू ये क्रॉस करके ये पहुंच सकती है, फेटस के अंदर पहुंच सकती है, फेटस के अंदर ये पहुंच सकती है। आईजीजी परसेंटेज क्या है इसका, सबसे ज्यादा दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करते हैं कि हर एक एंटीबॉडी कैसे पैथोजेंस को कैच करता है, तो यहां देखिए ये जो आपका जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे, इसके थ्रू यहाँ पे क्या करता है पैथोजन, रेड वाला पैथोजन है, तो इन तीनों की बात करें तो ये तीनों आईजीजी, आईजीई और आईजीडी, इसके पास दो दो पैथोजेंस क्या हो सकते हैं यहाँ पे अटैच हो सकते हैं यहाँ पे। इन सबके पास क्या है, तो पैथोजेंस को जो कैच करने की साइट है वो क्या है, इसके पास भी 2 है, इसके पास भी 2 है और इसके पास भी 2 है। ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बट ये, ये सारे के सारे क्या है, सिंगल स्ट्रक्चर से बने हुए हैं। यहाँ देखिए ये पूरा का पूरा वाई जो है वो सिंगल दिखाई दे रहा है, वाई शेप का दिखाई दे रहा है, सिंगल है। ये भी सिंगल वाई दिखाई दिया, ये भी सिंगल वाई दिखाई दिया। तो ये तीनों जो हैं ये सिंगल वाई से बने हैं, इसलिए हमको बोलते हैं क्या, मोनोमेरिक। अगर क्वेश्चन आ गया मोनोमेरिक में कौन कौन सी होंगी तो क्या बोलेंगे आप, आईजीजी होगी, आईजीई होगी, आईजीडी होगी। ये तीन क्या है, ये मोनोमेरिक है। अगर हम बात करें कि डाइमेरिक कौन सी है, तो यहां देखिए ये डबल वाई से बना, एक वाई तो ये हो गया, दूसरा वाई ये हो गया। तो आईजी जो ए है ये क्या है, डाइमेरिक।
इंपॉर्टेंट है ये एक, इसको हम जल्दी ये बोलते हैं कि अगर आईजीए लिखा हुआ है तो उसके आगे एस लिखा रहता है। एस का मतलब क्या है? ये सिक्रीटरी एंटीबॉडी है, जहां जहां पे सिक्रीशन बॉडी में होता है वहां पे ये प्रेजेंट होता है। ये एक ऐसी एंटीबॉडी है जो मदर का इनिशियल स्टेज का जो गाढ़ा पीला मिल्क होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, कोलेस्ट्रम कहते हैं, उसमें इसका परसेंटेज काफी ज्यादा होता है। बाकी सारी का होता है लेकिन इसका परसेंटेज क्या होगा, ज़्यादा होता है। तो कोलेस्ट्रम में ये क्या है, एबंडेंट फॉर्म में प्रेजेंट होती है और क्या करती है, बेबी के अंदर जाती है, उसकी इम्यूनिटी को इंक्रीज करने का काम करती है। लेकिन अगर यहां देखा जाए आईजीएम की बात करें तो इसका जो शेप आ रहा है इसे हम बोलते हैं क्या, पेंटामेरिक। पेंटामेरिक क्यों बोले पेंटामेरिक, इसको मैं डिटेल में दिखाऊंगा आपको, यहाँ पे लार्ज करके दिखाना चाहता हूं। यहां देखिए ये फर्स्ट हो गई, फर्स्ट वाई, ये सेकेंड वाई, ये थर्ड वाई, ये फोर्थ वाई, ये फिफ्थ वाई, और हर वाई में अगर टू टू यहां पे एंटीजन बाइंडिंग साइट है, जिसको call the antigen binding site कहते हैं, तो इसके पास टोटल टेन एंटीजन बाइंडिंग साइट है। एंटीजन बाइंडिंग साइट यहाँ प्रेजेंट है। सबसे ज़्यादा किसके पास प्रेजेंट है, जो सबसे बड़ी एंटीबॉडी है उसके पास प्रेजेंट है। अगर क्वेश्चन आता है कि सबसे अधिक एंटीजन बाइंडिंग साइट किसके पास प्रेजेंट है, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, आईजीएम के पास क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। हर एक एंटीबॉडी यहाँ पे देखिए आपको एक दिखाई दे रहा है डाइसल्फाइड बॉन्ड से क्या होता है, आपस में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। और आईजीएम की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको जे चेन दिखाई दे रहा है, यहाँ देखिए ज्वाइनिंग चेन दिखाई दे रहा है यहाँ पे, इसे हम क्या बोलते हैं, जे चेन भी बोलते हैं। तो जे चेन किससे टर्म रिलेटेड हो गया यहाँ पे, क्या यहाँ दिखाई दिया, यहाँ पे इस आईजीएम से क्या हो गया, यहाँ पे रिलेटेड दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। तो इसके अंदर क्या है, दो चीज हो गई यहाँ पे, एक क्या हो गया, इसको बोलते हैं क्या हम लाइट चेन बोलते हैं, और इसे क्या बोलते हैं हम, हैवी चेन बोलते हैं। तो लाइट चेन और हैवी चेन किससे रिलेटेड हैं, तो हमारे एंटीबॉडीज से क्या है, रिलेटेड हैं। एंटीबॉडीज जो होती हैं वो कब बनती हैं, तो ये बनती हैं कब, जब हमारे बॉडी के अंदर एंटीजन, एंटीजन का मतलब क्या, कोई ऐसा हार्मफुल प्रोटीन, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस, उसे क्या कहते हैं हम, एंटीजन कहते हैं। एंटीजन का मतलब क्या कि ये जो कुछ जनरेट करे, जेन का मतलब क्या, जनरेट। जब ये हमारे बॉडी के अंदर एंट्री, एंट्री करता है तो जनरेट होती हैं क्या, एंटीबॉडीज, क्योंकि इसके आने पे जनरेट होती हैं एंटीबॉडीज, इसलिए हमने क्या नाम रख दिया इसका, एंटीजन। जेन का मतलब क्या, जनरेट करने वाला, और किसको जनरेट करने वाला, तो एंटीबॉडीज को जनरेट करने वाला, इस कॉल्ड द एंटीजन हम इसे कहते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे यहाँ पे। और ये जो आईजीडी है ये बेसोफिल का जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, और सॉरी ये जो बी सेल का प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो क्या करती है, इसे रिलीज करने का काम करती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के फॉर्म में था। तो ये सारे के सारे आपने देखा यहाँ पे क्या डब्ल्यूबीसीज के बारे में।
इसको प्रॉपर आप कई बार देखिए तब आपको लर्न होगा ये। नेक्स्ट मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा जो आपके एग्जामिनेशन में उससे क्वेश्चंस आ, आने ही वाले होंगे। अगर आप देखेंगे उसको तो आपके सारे के सारे एग्जामिनेशन में आने वाले क्वेश्चंस आप सॉल्व कर ले जाएंगे। मैं फिर से डिस्कस कर दूं, क्लास नाइन से लेके ट्वेल्थ तक के जो एग्जामिनेशन होते हैं, नीट का जो एग्जामिनेशन है, वो जो UPSC लेवल के जो एग्जामिनेशन है, इसमें क्वेश्चंस का लेवल अब काफ़ी राइज कर गया है। नाइन से लेके टेन तक में जो NTSE का एग्जामिनेशन है, NSEJS का एग्जामिनेशन है, N, NSEJS का जो एग्जामिनेशन है, जो KVPY का एग्जामिनेशन है, जो NSO का एग्जामिनेशन है, जो SSC का एग्जामिनेशन है, इन सारे के अंदर बहुत लेवल हाई करके क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो आप सिंपल पढ़ेंगे तो आप उस क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ये कंप्लीट नॉलेज था, तो प्लीज़ आप ओवर करने से पहले इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, तभी आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता रहेगा और आपको आप पढ़ते रहेंगे, आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करने की आप श्योरिटी आपकी बढ़ती जाएगी। सजेस्ट करें और लोग को। Thank you and all the best.